तो गाइज अभी हम पहुंच चुके हैं त्रियंट के आधे ट्रैक पर यह हमारे सात्ती हाई अभी हमारा गाइड पीछे आ रहा है हम पहाड़ी बंदे गुंजुबा बठाश जय बोले जय बोले अब यहां पीछे उदर उदर नीचे नीचे हमारे साथ वाला गूप भी आरी आवी तो गाइस नीचे का विव अभी मैं आपको दिखाता हूं यह नीचे का विव और यहां से हमने ट्रेक स्टार्ट किया था यह नीचे बाक्षू वाटरफाल है अब यहां से विव दिखाई नहीं रहा है यह दो देख सकते हैं पैला ग्लाइनिक हो रही है इसमें दिखी कि नहीं इस जूंकर निबारा यह देखो बादल आई बहुत एक उसी दीपेट पहाड़ी लेंको इस पहाड़ी लेंको इस पहा अब लुक्त हम आपको बीच बीच में जो यह दिखाते रहेंगे तो काफी अच्छा है क्योंकि मैं तर्था टांम ट्रैक के लिए जा रहा हूं साइकिंड टाइम मैं पहुंच नहीं तुकि जनवरी के मन्त में मैं यहां प्याय था तो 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 पूरा ट्रैक का डिस्टेसा वह एट किलोमेटर तक है प्ट मैंने उस टाइम जनवरी में जब मैं आया था लास टाइम में तो मैक्सिमम चार किलोमेटर पहुंच पाए थे उसके आगे बर्फ इतनी थी कि हम उपर नहीं पाए तो आज हमारे पास अब आचंध आज हमारे पास एक बेडर चांस है कि आम र पहाड जो तेनुट के दोलादार हिल्स जहां से आपको दिखाई रहती है वह आला जो पूरा पहाड का वीव वह आपको दिखाए जाएगा वीडियो में तो हमारी वीडियों को देखते रही है आप अब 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 आडवेंजर तो पहली बार होता है सेकेंड और थार्ड टाइम में तो यहां चिल माने के लिए बंदा जाता है उपड़ अब आप लाइस प्रस्में टुकें पर चलें दस्में टूकें हां वैसे सही है शाम तक तो पहुंजी जाएंगे तो यह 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 हम दिल लाइए हमारा गाइड नाम के भाई का भाई नाम पिता दो बोला बाई बाई बोला बाई हमारे गाइड है इनका नंबर हम स्क्रीन पर शेयर कर देंगे जिसने भी कंटेक्ट करना उनसे कर सकते हैं ठीक है भाई हम आ रहे हैं करेंगे थोड़ा रेस्ट करेंगे क्योंकि दो क्लिवेटर हम पुड़ा चुके हैं यह पहला काफे यह ट्रैक का यह क्या बात हुई यह साथ वाले जो बंदे हो रेस्ट ले रहे हैं इतनी चड़ाई हम चड़ रहे हैं यह बाई बात तो सही आ इतनी इतनी तेश तो वह जो गदनी चड़ाई है वह बाई आप इनका कंपेरिजन गदन से कहना जाते हैं मतलब यह देखो शीदे मोह उल्टी बात भाई मैं मोटा हूं पता कहां से मोटा हूं प्रक शुक है अमोटा वह दो है। से दिन एक डाल में दिन प्रफार मानें तो हैं आड़र कमलीट हो चुका यह रहे हैं आपनें आपक शापकेशज नावे जाएं सिलम्स दफाल सोग दगें लिगाएं आपकेश्ए ट्रेुछ आश्यां पहुआः आपकेश्या यह जह स् कि यहां का व्यूव आप चेक कर लो वीडियो में है नीचे मेगलोड गंज और धर्मशाला का व्यूव कि यहां पर आपको केम्पिंग करने के लिए केम्पिंग टेंट मिल जाएंगे कि वहहां कि अपर हलका मोसम ठंडा है थोड़ा सब्सक्राइब करें कि मार्स का महिना है अज से बाइन दो इसको कि अपर है कि आख करें अजिए अधिक जान रहे हैं अधिक आपना पो दूख को बारिश का मोसम हो रहा है इंपर दूदी धूदा रहे हैं आ है तो है लो गाइज आप देख सकते और कि यह यह ज़से तीन किलोमेटर बाकी है उपर देख लोग अब पार गलाइडिंग हो दिया है अब जाने जिनका ब्लोग चल रहा है हमारे चैनल का नाम नीजी मेंशन कर दियो आधागा जाए अ ज़का lagi मिसेव झुटा शुटा और अभा कि राख ऑलाइडर वपर जाएडर में दो धन है व्या ओर्व दोद Thom नुग अइंड आपकू एक नर्श या उली गईज़ एपनेल एप सुच भी 11च आप अप उले लिए याज अब ऐसे उत्राइज़ तो गाइस अभी श्यांप के साड़े चार वजह है और यहां कभी आप चेक हसकते हो यहां पर आपको आप केंपिंगर सकते हो तो यहां पर जो उपर को पॉइंट है जहां पर हमने जाना है मोसम खराब अने वाला है वारिष तो बताही लिया वड देखते हैं बाई यह सीधा पहाड जो चड़ना पड़ेगा हमने जाना पहार की दोसी तरफ जहां से हमें बर्वाले पहाड दिखने स्टार्ट हो जाएंगे तो हम आया है नीचे से यह है नीचे का व्यू वह वह यह तो सीधा बैट उत्रियूंद चला जा बस थोड़ा वाकी है तो गाइस यहां से दो किलिमेटर अभी बाकी है ट्रेक है को गाइस को गाइस यह देख सकते हैं आप हो आप हर महादेप प्राइस यह उपर टॉप का वियू है काभी थंडी हवा चल रही है अपर दो यह हमारी तो नीचे प्राइस यह दो मार्केट से रहे हैं तर्म शाला मार्केट से यह जो भी आप उपर लेना जाएं आना जाते हैं वो लेके आएं क्योंकि उपर बहुत ही है तर्म पाने के बोटर भी मिल्म पचास पे में आपको मिरते हैं तो यह आ रहा है हमारा गाइड पहुंचके आप पर तो गाइस यहां से हमारा ट्रेक बसता है किलोमेटर और उपर के लिए वेज का पाइट है काफी वाड़ा लोकेशन है करने के लिए अपर फूरी चिल्ड हावा चल दिया ठेड़ी हावा चल दिया काफी मजा आ रहे है कि नीचे का भी माप चेकर चुक्तों यहां से कि नाइस पारो का दो लगी हो जाएगी जिसके पास अपना कैम्प टेंट बगेरा हो यहां पे कैम्पिक कर सकते हैं कि नाइस यहां पर फूरी चिल्डा बाच पर दिया बाच पर दिया रहे है जटावो कलारी यहां डूडू नसेया जटावो कलारी यहां जटावो कलारी यहां दूडू नचेया जटावो कलारी यहां अब यूचे करो वाइस क्या करना दे मैं बोड़े वोट विज़े यह यह बीडियो आप अच्छी अरिया यहां अलकिल की दूप आरी है कावी मजह मैं जहां पूले मजह आरी है वस बाद कर तब बाद कर तम है और जिंद्धी भी आपर जाएंगे जाना थोड़ी देर बाद चाप यहांनी पहले हानो वाइस गाइड गाइड इतना गंदा मिला है हमारे को पूरे रास्ते में गाइड हमारे साथ नीता फिर भी हम पिछे और वाइड पिछे और वाइड तो पिछे नहीं थी क्योंकि हम थार्ट मैं तो तीसरी बार ट्रेकिंग करने आ रहा हूं यहां पर ट्रेक्ट विए पाई बोट लूँ पाई एगाई अभी वहारा पिछे ना उसने एक वार भी चाही के लिए पुछा है के तर दो बार आपको चाही मिलेगी और आथ को आपको दिन्यमीर अगल्टाइगा तो कोई पॉसिबिल्टी है नी कि रात को मिलेगा तो कि हमारा गाइड आपी तो हम यहां पर रुखे हुए अभी देखते हैं कि यहां पर रुखेंगे हमारे टेंट लग चुके हैं यहां पर तो अभी हमने जाना था त्रों ऑपर हिल्स के लिए रात को यहीं रुकना पड़ेगा उपर मौसम काफी खराब है तो अभी देखते हैं रात को यहां पर श्टे करेंगे वाकी सुगय का व्यूज आपको यहां से दिखाएंगे थोड़ा व्यूज यह है पहाड़ों का व्यूज यह है दोलादा हिल्स जो आपको दिखाए तरी बट्टी यहां पर बादल चाहे हुए है बादल काफी नीचे कोशिश कर रहा हूं यह जो आप देख रहे हों यह यह पहाड है उपर यह सारे बादल नीचे आए रखें यहां पर बादल से पूरे पूरे पहाड जो भी ग्लेशिर हो सारा डखा हुआ है अभी इस टाइम है क्योंकि शाम का टाइम हो रुखा है अगर सुबह में कैप्च प्रस्ट टोर चाहिए जाप पीला इस थी प्रस्ट है तो गाइस अभी हम करने वारे है फ्रैंक चैसल सुनते रही हो जाप लाए है स्थे थे थंड़े पहाडों में यह चाहिए और वीश्गन मिलना चाहिए सब्सक्त, जा पील आए है और निग्त अगल चैंवाए तो भी अभी हमारा टेंट लग रहा है यहां पर अब यह व्यू है रात को हम इसी टेंट में रुकिंगे अब यह हमारी गाइड साथ यह गंदे गल्द काम करते हैं गुर्वाई गल्द काम है यह पहाड़ों में आकर गंद नहीं फिलाना चाहिए अब हम जारे दोलादार हिस देखने हमारा कैंप तो नीचे लगाए यह लगाए यहां पर अब हमारे पास टाइम था तो हमने सोचे क्यों ना जो थोड़ा सा ट्रैक पचा है वह भी बुड़ा कर लें कोई कल का पता नहीं है सुगह उठा जाए या जा पाए या नहीं जा पा वाई सीधी चढ़ाइए उपर से लेके नीचे से लेके ऊपर तक तो एक किलमेटर तो वाई सीधी चढ़ाइए वह इस यह है दोलादार हिल्स है अभी उपर पहाड़ों पे थोड़े हल्कल की दूप है इस पर बरब कम पढ़ी है नहीं तो यह सारा ही बरब से डगा हुआ जो भी पाड़ी है सामने दिखाए देती है थोड़ा इदर हो हाँ वाईस यह है दौलादा हिल्स पूरी हिल्स पे अभी बादल साय हुएं तो अच्रा विउ नहीं आरा है इस ताम तो हगी सी दूप आज़ाए तो काफी शायन करते हैं है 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 वो मेरे पे ली आवे हो मेरे पे ली आवे के पिएक टाइब करते हो सिद्यानि एक और ने करुदे महापत कर दया घुला थी आखे पूरा करके नीचे आ गए है अपने केमपिंग के पास तो अभी हम रात को यहीं पे stay करेंगे तेंट में तो अभी साम को sunset आप यहां पर देख सकते हो प्राफी क्लियर दिख रहा है यह हमारे तेंट अभी लग चुके है तो रात को में इसी में stay करेंगे यहां पर और यहां का भी पूरा क्लीर हो चुका है और से क्यूंकि काफी बादल थे पहले तो अभी sunset का विव है तो काफी क्लियर दिखाई दे रहा है तो जो जो भी हमारी बीडी देख रहे हैं सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारी बीडी को ज़्यादा शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें तो गाइस नेक्स ब्लॉग काफी अल्टिमेट रहने वाला क्योंकि हम आपको त्रिवंड में मौनिंग का ब्लॉग यहां पर दिखाएंगे जो मौनिंग में आप भी रहता है वो आपको दिखाएंगे तो हमारे ब्लॉग में बने रहे यह चैनल को सब्सक्राइब करें